हेलो फ्रेंड्स, Krishna classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A. 3rd Semester का ड्रामा The Price. The Price जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है, The Price यह क्या है, एक American Drama है। इसको ध्यान रखना है आपको, क्या है ये American Drama है, क्योंकि यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव और वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन बनता है कि American Drama है, इंडियन ड्रामा है, ब्रिटिश ड्रामा है, कौन सा ड्रामा है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। और ये किसने लिखा है, Arthur Miller ने लिखा है, ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है, मतलब कौन इसके राइटर हैं, यहाँ भी आपका क्वेश्चन बनता है। तो देखिए, इस ड्रामा को मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है और मैं आपसे दावा करती हूँ इस ड्रामे से रिलेटेड आपको एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए, यहाँ पर मैंने ड्रामा से रिलेटेड कुछ बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखा है जो आपके पेपर के लिए बहुत ही बेनिफिशिएबल हैं। तो चलती चलते हैं, पहले इन पॉइंट्स को क्लियर कर लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है The Price is post modern American drama. क्या है ये? पोस्ट मॉडर्न American Drama है, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट है it is written in 1967 में, ये 1967 में लिखा गया है। ईयर लेटर, एक साल बाद, after the death of his father, अपने पिता की मृत्यु के बाद एक साल बाद इन्होंने ये ड्रामा लिखा था। किसने लिखा था? Arthur Miller ने। ठीक है, तो पब्लिश्ड 7 फरवरी इन 1968 में ये पब्लिश हुआ था। अगला है the meaning of title price is cost of furniture. ठीक है, ये टाइटल दिखाई दे रहा है ना हमें, ये The Price. तो प्राइस बात प्राइस मीन्स होती है कीमत या मूल्य। ठीक है, तो यहाँ पर जो प्राइस है वो क्या है, प्राइस का मतलब है कॉस्ट ऑफ फर्नीचर। ठीक है, फर्नीचर की कीमत। अब फर्नीचर कहाँ का है, क्या है, कैसा फर्नीचर है, कहाँ से आया है, ये हम आगे समझेंगे। ठीक है, तो देखो अगला है it is a story of two brother. ये दो भाइयों की कहानी है जो विक्टर और वाल्टर दो भाई हैं। नेक्स्ट पॉइंट है last, it is two act play. ये भी पूछ लेता है ये कितने एक्ट्स हैं, how many acts are there in the play. तो प्ले में कितने एक्ट हैं, टू एक्ट हैं, टू एक्ट प्ले है। ये छोटा सा प्ले है, ठीक है, और इसमें मात्र, अ, फोर करेक्टर्स हैं। ठीक है, there are four characters in the play. तो फर्स्ट हमें दिखाई दे रहा है विक्टर फ्रेंच, और सेकंड है वाल्टर फ्रेंच, और 3rd है एस्थर फ्रेंच, और 4 है सोलोमन। ठीक है, तो विक्टर फ्रेंच जो है वो कौन है? बड़ा भाई है। और वाल्टर फ्रेंच क्या है? छोटा भाई है। मतलब दोनों, ये दोनों क्या हैं? भाई भाई हैं, दो भाई हैं। तो पिता की मृत्यु के बाद तो पिता का जो मकान था वो जीर्ण हो जाता है, मतलब, और उसका जो सामान है वो भी पुराना और टूट फूट जाता है, उसकी कीमत की बात होती है। इन दोनों के पिता एक्सपायर हो जाते हैं। तो ये जो है ये बड़ा है, एक छोटा है। तो ये पुलिसमैन है और ये पेशे से एक फिजिशियन है, एक डॉक्टर है। ठीक है, ये अपने फादर के लिए और फैमिली के लिए लॉयल रहा है और इसने अपने परिवार की जिम्मेदारियों को समझा है। और ये वाल्टर मनी माइंडेड हो जाता है और ये घर को छोड़ देता है और ये फाइनेंशियली बहुत, अ, सही होता है, मतलब इस पर बहुत पैसा होता है। और एस्थर जो है इसकी पत्नी है, ये क्या है? ये विक्टर की वाइफ है, इसकी पत्नी है। तो ये भी इसका थोड़ा सा रोल है। जब सोलोमन क्या करता है, जब ये दोनों, दोनों क्या मतलब, ये सॉरी, विक्टर जब मकान होता है उसके फादर का, उसका जो फर्नीचर होता है, ओल्ड फर्नीचर और टूटा फूटा फर्नीचर होता है, उसको जब बेचता है तो सोलोमन नाम का एक फर्नीचर डीलर आता है, वो उसका मोल भाव करता है। तो उस मोल भाव पर एस्थर अपना कुछ आर्ग्यू देती है। वो उस फर्नीचर का जो मोल भाव लगाता है, ये भाव लगाता है, मतलब रुपए लगाता है वन एक हज़ार, वन थाउजेंड डॉलर। ठीक है, तो वो उससे ये सेटिस्फाइड नहीं होती है। तो मैं थोड़ी सी स्टोरी आपको संक्षिप्त में इसकी बता देना चाहती हूँ, तब हम चलते हैं आगे कैरेक्टर्स को डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखो ये क्या है, एक दो भाइयों की कहानी है। एक बाल्टर होता है, में दिख रहा है बाल्टर है, और एक विक्टर है। ठीक है, तो पिता की मृत्यु के बाद दोनों क्या करते हैं, विक्टर और बाल्टर दोनों अपना रास्ता अलग-अलग कर लेते हैं। अलग-अलग का मतलब ये पुलिसमैन हो जाता है और ये कौन हो जाता है, फिजिशियन और डॉक्टर बन जाता है। तो लगभग इनकी मुलाकात होती है, अ, सोलह साल के बाद होती है। तो ये क्या करता है, विक्टर एक साधारण पुलिसमैन है, ये तो पता ही है आपको। तो पिता का जो पुराना मकान है वो क्या हो चुका है, जीर्ण हो चुका है, मतलब बेकार हो चुका है, डिस्ट्रॉय हो चुका है। और तो विक्टर क्या करता है, उस मकान की तमाम पुरानी वस्तुओं को बेचना चाहता है। ठीक है, सोलोमन नाम का एक डीलर आता है, ये है सोलोमन, आता है और उस सामान पर क्या करता है, काफ़ी देर तक क्या करता है, मोल भाव करता है।
लेकिन जो विक्टर है, ये जो है सोलोमन क्या करता है, उस मकान के फर्नीचर की कीमत उतनी नहीं लगाता है जितनी लगानी चाहिए। तो विक्टर लेकिन उस मकान की चीज़ों की कीमत समझता है। क्यों समझता है? वो जानता है कि सही कीमत इन फर्नीचर की क्या है। क्यों है? क्योंकि इस मकान की एक एक पुरानी टूटी फूटे फर्नीचर से उसकी यादें जुड़ी हुई हैं, क्योंकि उसी फर्नीचर के साथ से पर वह खेला है, बड़ा हुआ है, माता पिता के साथ रहा है, तो उसकी भावनाएँ जुड़ी हुई हैं विक्टर की उससे। लेकिन सोलोमन के लिए तो ये फर्नीचर कीमती है नहीं भाई, वो तो अपने कबाड़े के भाव ही लगाएगा, ठीक है। लेकिन वो क्या करता है, काफ़ी देर तक मोल भाव चलता है, लेकिन क्या होता है, वो उसकी कीमत तय नहीं हो पाती है। तब उसी समय बाल्टर का आवागमन होता है, दोनों भाइयों में टकरार होती है। विक्टर को ये शिकायत है कि बाल्टर ने कभी अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझा, घर छोड़कर चला गया और क्या बोलते हैं, और उसने अपना रास्ता अलग कर लिया। और विक्टर ने हमेशा अपने जिम्मेदारियों को समझा है, वो एक अपना आदर्श परिवार बनाने की कोशिश की उसने। बाल्टर एक आदर्श परिवार की अवधारणा का खंडन करता है कि क्या होता है आदर्श परिवार, किस आदर्श परिवार की बात करते हो तुम। दोनों में पुरानी बातों पर टकरार होती है। विक्टर की पत्नी एस्थर एवं फर्नीचर डीलर सोलोमन दोनों के बीच समझौता कराने का प्रयत्न करते हैं। लेकिन क्या होता है, जब ये सोलोमन देखता है कि भाई यहाँ तो मैं फर्नीचर खरीदने आया था, तो यहाँ तो इन तीनों में लड़ाई हो रही है, लेकिन फर्नीचर की कीमत ये जो है लगाता है एक हज़ार डॉलर, लेकिन ये जो है एस्थर और बाल्टर मतलब जो कीमत वह लगा रहा है उसकी तीन गुनी कीमत चाहते हैं, मतलब तीन हज़ार डॉलर चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं थोड़ा डिटेल में इसके बारे में पढ़ लेते हैं। देखो फर्स्ट कैरेक्टर है Victor French. He is the first son of his father, ये अपने पिता का प्रथम पहला बेटा है। And elder brother of the Walter French, और वाल्टर फ्रेंच का बड़ा भाई है। ही इज पुलिसमैन, वह पुलिसमैन है। He is loyal for his family and his father, यह अपने पिता और अपने परिवार के लिए वफादार है। After the death of his father, अपने पिता की मृत्यु के बाद, he wants to sell the old and broken furniture of the house, तो ये अपने घर का पुराना और टूटा, ब्रोकन मीन्स टूटा हुआ फर्नीचर बेचना चाहता है। एट दैट टाइम उसी समय बाल्टर कम्स, बाल्टर आता है। दे आर्ग्यू ऑन दिस, उन दोनों में इस पर टकरार होती है। विक्टर सेज, विक्टर कहता है, what did you do for the family, तुमने परिवार के लिए क्या किया। तो नेक्स्ट आगे चलेंगे। Walter French, he is the second son, ये क्या है, दूसरा बेटा है, ऑफ हिज फादर, अपने पिता का, and younger brother of Victor, और विक्टर का छोटा भाई है। He is a physician, doctor मतलब एक डॉक्टर है, फिजिशियन है, एंड मनी माइंडेड पर्सन, और मनी माइंडेड पर्सन है। He had left his family for money, उसने परिवार के लिए अपने वो मनी के लिए अपने परिवार को छोड़ दिया। Walter is also financially successful, Walter financially मतलब आर्थिक रूप से क्या है, सक्सेसफुल पर्सन है। But suffering from a nervous collapse, ओ होगा ये, ठीक है, कॉलेप्स। कॉलेप्स का मतलब होता है नर्वस सिस्टम जो होती है हमारी नसों में थोड़ा कमी आ जाना, मतलब बॉडी हमारी नर्व्स उस तरह से एक फिट शरीर की तरह, जो फिट नर्वस सिस्टम होता है हमारा, उसकी तरह काम नहीं करता, थोड़ा सा अपंग टाइप का हो जाता है नर्वस सिस्टम, ठीक है। तो उसको ये बीमारी हो जाती है, ये परेशान होता है कैलाप्स से, ठीक है। अगला है Solomon. Solomon is a furniture dealer, Solomon एक फर्नीचर डीलर है। He offers them one thousand dollar, वह क्या करता है, वन थाउजेंड डॉलर देता है। विक्टर इज रेडी, विक्टर तो तैयार है, but his wife and Esther, नहीं, his wife Esther and brother Walter want three times of the amount, ठीक है। लेकिन वह तो विक्टर तो तैयार है, लेकिन उसकी पत्नी एस्थर और उसका भाई वाल्टर क्या कर, क्या चाहता है, उस अमाउंट का तीन गुना चाहता है उस फर्नीचर का, ठीक है। जैसे एक हज़ार उसने लगाए तो एक हज़ार का तीन गुना मतलब वो तीन हज़ार डॉलर चाहते हैं वो, ठीक है। आगे चलेंगे, एक करेक्टर और है last, Esther French. Esther French तो आपको पता है कौन है, एस्थर फ्रेंच है उसकी पत्नी विक्टर की। तो Esther French is the wife of Victor, Victor की पत्नी है। She is a money minded lady, वह मनी माइंडेड लेडी है। She argues the price of the furniture, और फर्नीचर के प्राइस पर क्या करती है, आर्ग्यू करती है। इस तरह से ये हमारा छोटा सा ड्रामा कंप्लीट हो जाता है और मुझे उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा। तो प्लीज़ कम से कम आप पढ़ते हो तो अगर समझ में आता है तो कम से कम एक लाइक तो कर दिया करो।